Hello friends, welcome to our channel Ganeshayyy world. Friends, आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में हम Sunday special में, आज की वीडियो में दोस्तों हम Sunday special में unit test देखेंगे। आज आपका unit test है दोस्तों, बिल्कुल दोस्तों आपको unit test है यूनिट 10 और 11 का। यूनिट 10 और 11 का आज की वीडियो में आपका unit test है। और जो आप unit test है इसमें आपको मैं क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूं और इन क्वेश्चन को जल्दी से एक घंटे के अंदर आप कंप्लीट करके कंप्लीट करके मुझे सबमिट कर दीजिए कि हाँ सर हमारा इतना कंप्लीट हो गया और ये क्वेश्चन हमसे नहीं मिलाया, और ख़ुद अपने आप में कैलकुलेट करके मुझे अपने कमेंट में मार्क भी बताएं कि सर हमने इतने मार्क का कंप्लीट किया है। और दोस्तों इसके अलावा आप जो है ना अपनी पढ़ाई को भी जांचें कि आज पता चला, आज पता चल ही जाए दोस्तों कि अभी तक आपने कितना पढ़ा है। तो इससे आपकी पढ़ाई भी जस, अ, कैलकुलेट हो सकती है, पढ़ाई में का भी पता चल सकता है कि आपने कितना अभी तक पढ़ा है और कितना अभी तक पढ़ना बाकी है। तो इन सब चीज़ों को दोस्तों कंप्लीट कर लेते हैं, सब चीज़ों को हम देख लेते हैं और आप जो है ना जल्दी से रेडी हो जाइए unit test के लिए। और दोस्तों अब से ना हर संडे से आपका unit test किया जाएगा और हर संडे आपसे unit test दिया जाएगा, तो आप रेडी रहिएगा हर संडे के लिए, ठीक है। तो आज का टेस्ट यूनिट 10 और 11 के लिए है। यूनिट 10 जिसका नाम है हेलो एल्केन और हेलो एरिन, और यूनिट 11 जिसका नाम है एल्कोहल, फिनॉल और ईथर, ठीक है। तो इसका हमारा टेस्ट चलेगा। तो इसमें हम टेस्ट देखेंगे, तो टेस्ट न, टेस्ट में हम देख लेते हैं। सबसे पहले आपको दोस्तों बता देते हैं, ये जो आपका टेस्ट है वो 1 आवर का रहेगा। ये जो टेस्ट है आपका 1 आवर का रहेगा, ठीक है। और ये आपका यूनिट, अ, टेन, 11 और 12, मतलब ऐसा कहें कि यूनिट 10 और 11, कोई कोई यूनिट जो है ना 11 और 12 भी कहता है, क्योंकि आप यूनिट से याद मत रखो दोस्तों, आप तो नाम से याद रखो। यूनिट 10 हो या 11, हेलो एल्केन और हेलो एरिन और एल्कोहल, फिनॉल और ईथर, ये दो यूनिट का आपका टेस्ट है, ठीक है। चलो तो मैं जल्दी से एक बार क्वेश्चन को पढ़ के बता दे रहा हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो क्वेश्चन को समझने में, ठीक है। तो यहाँ से आपसे बोला गया है कि जो फिनाइल जो है ना, फिनाइल नहीं है, ये है फिनॉल, ठीक है। फिनॉल का स्वभाव होता है, जो फिनॉल होता है ना मेरे भाई, फिनॉल, फिनॉल का स्वभाव कैसा होता है? अम्लीय होता है, क्षारीय होता है, उदासीन होता है या उभयधर्मी होता है, कैसा होता है आपको बताना, ठीक है। ईथर के समावयवी क्या है? अब आपको ये बताना कि जो ईथर होता है, ईथर का समावयवी क्या है? एल्कोहल है, फिनॉल है, कीटोन है या फिर एमीन है, क्या है आपको बताना है, ठीक है ना। चलो इसके बाद आगे आपसे बोला गया है, आगे आपसे बोला गया है कि विलियमसन संश्लेषण का उपयोग किसके निर्माण में होता है। जो विलियमसन संश्लेषण है ना, इसका उपयोग किसके निर्माण में होता है? एल्कोहल के होता है, फिनॉल होता है, ईथर होता है या एमीन होता है। आप इसको कैलकुलेट करेंगे और अपनी मार्किंग खुद करके हमें बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा यौगिक, कौन सा यौगिक ए जी एन थ्री, कौन सा यौगिक A G N O three विलयन के साथ नीला अवक्षेप देता है? इनमें से कौन सा यौगिक है जो ए जी एन ओ थ्री के साथ नीला अवक्षेप देता है, ये आपको बताना है, ठीक है। आ-, आगे आपका है सी एक्स बंद होता है, मतलब सी सिंगल बॉन्ड एक्स जो है ना वो बंद है, वो कैसा होता है? अध्रुवीय होता है, आयनिक होता है, ध्रुवीय होता है या वांडरवाल्स, कौन सा होता है ये आपको बताना है, ठीक है। चलो इसको जल्दी से आप कंप्लीट करना मेरे भाई, है ना, ज़्यादा समय नहीं लेना आपको, है ना, आपको बता ही दिया है टाइम है वन आवर, ठीक है। क्वेश्चन देखते जाइए और आप इसको सॉल्व करते जाइए, ठीक है। नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की हमें पूर्ति करना है, आपको बताना है क्लोरिटोन उच्च कोटि की खाली स्थान है क्या है वो आपको बताना है, ठीक है। इसके बाद आगे बोला है एरोमेटिक प्राथमिक एमीन, ये एमीन लिखा है, एरोमेटिक प्राथमिक एमीन को क्लोरोफॉर्म और एल्कोहल ये क्यू एच के साथ गर्म करने पर एक दुर्गंध युक्त गैस बनती है, वो खाली स्थान प्राप्त होती है, तो वो दुर्गंध युक्त गैस क्या है उसमें इसमें आपको उसको बताना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका खाली स्थान की उपस्थिति के कारण अल्कोहल का क्वथनांक उच्च हो जाता है। किसकी उपस्थिति के कारण जो अल्कोहल है ना उसका क्वथनांक ज़्यादा हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है फिनॉल को जिंक चूर्ण के साथ गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है? यदि फिनॉल को हम जिंक चूर्ण के साथ गर्म कर दें तो क्या प्राप्त होता है, ये आपको बताना है। निश्चेतक के रूप में खाली स्थान का उपयोग किया जाता है, वो आपको बताना है, ठीक है। मैं आपको एक बार पूरा पेपर पढ़ के बता रहा हूँ ताकि आपको क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, इसलिए मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ, ठीक है। आपको करना आप ही को है, कैलकुलेट आप ही को करना है, खुद आपकी मार्किंग बताना, ठीक है। और फिर मैं इसको कल आंसर की वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा और इसके आंसर प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है, तो आप उसमें जांचना, ठीक है ना। चलो इसके अलावा आगे बढ़ो, एल्कोहल को पीने योग्य बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? जब एल्कोहल जो होता है ना, इसको अगर हमें पीने योग्य बनाना है तो उसमें क्या मिलाया जाता है ये बताना है। एल्कोहल के निर्जलीकरण पर प्राप्त होता है, एल्कोहल का यदि निर्जलीकरण कर दिया जाए तो क्या प्राप्त होता है ये बताना है। इसके अलावा बताना है कार्बोलिक अम्ल किसे कहते हैं, कार्बोलिक अम्ल किसे कहते हैं, ठीक है, ये आपको बताना है, ठीक है। नेक्स्ट है ये एल्किल हैलाइड है, ये एल्किलाइड लिखा है ना, इसको एल्किल हैलाइड कर लेना, ठीक है, क्या कर लेना, एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड, ठीक है, ये एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड ध्रुवीय, ध्रुवीय प्रकृति का होता है, फिर भी जल में आविलेय है क्यों? ये आपका एल्किल हैलाइड जो है ना ध्रुवीय प्रकृति का होता है, फिर भी जो जल में है ना आविलेय है क्यों है, ठीक है। नेक्स्ट है उस एल्कोहल का नाम बताइए जो आयोडोफॉर्म परीक्षण देता है, ठीक है। एक सेकंड, आपको क्या करना है, उस एल्कोहल का नाम बताना है जो आयोडीन फॉर्म लिखा है, इसको आयोडोफॉर्म कर लेना, आयोडोफॉर्म परीक्षण देता है। कौन सा एल्कोहल आयोडोफॉर्म, ठीक है, परीक्षण देता है, क्लोरोफॉर्म परीक्षण देता है या ब्रोमोफॉर्म परीक्षण देता है, तो ये कौन सा एल्कोहल है, ठीक है, तो आपको उसका नाम बताना है, ठीक है। तो ये आप कितना कंप्लीट करोगे, इतना आप कंप्लीट करोगे। इसके बाद हम इसको आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। इसके बाद हम दोस्तों क्वेश्चन पे इसके पहुंच जाते हैं, ठीक है। इसके एक सेकेंड, इसके बाद हम इसके क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं और क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है। चलो इसके बाद आ, आपको सबसे पहला इसमें आपको क्वेश्चन मिला है कि निम्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। तीन नंबर में है। पहला तो आपको रीमर टीमैन है, ये रीमर टीमैन अभिक्रिया को बताना है। दूसरा कॉल्बे अभिक्रिया, मतलब जो कॉल्बे सीमेंट अभिक्रिया है वो ही कॉल्बे अभिक्रिया, ठीक है, उसको बताना है। नेक्स्ट विलियमसन संश्लेषण अभिक्रिया को आपको बताना है, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। इसके बाद एल्कोहल फिनॉल में अंतर लिखना है आपको, ठीक है, तो आप तीन अंतर लिखना है, ठीक है। और एक घंटे का ये जो टेस्ट है ना, आप करना ही, ठीक है ना, बहुत अच्छे से करना ही आप ईमानदारी से, ठीक है। और मोबाइल को अपने सामने रखें, बस आपको पेपर देखना है, इसके अलावा आंसर पे आपको नहीं जाना है कि नहीं तो आंसर देखने लगो, है ना। आपको पता भी तो चले कि अभी तक आपने पढ़ा कितना है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। विकृति, विकृतिकृत, ये पूरा नहीं लिखा पाया, ये विकृतिकृत स्प्रिट है, विकृतिकृत स्प्रिट है। नेक्स्ट है परिशुद्ध एल्कोहल, पावर एल्कोहल, इस पे आपको क्या करना है, टिप्पणी लिखना है, ठीक है ना। चलो अब इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आ गया है। अगला क्वेश्चन है सीरे से एल्कोहल कैसे प्राप्त करेंगे, आवश्यक समीकरण दीजिए। सीरे से एल्कोहल, देखो आपको इसमें सीरा नहीं बताना सीरा क्या है, आपको क्या करना है, जो सीरा है सीरे से एल्कोहल कैसे प्राप्त किया जाता है वो बताना है। तो इसके लिए आपको पता है ना, तनुकरण करना पड़ता है, किण्वन करना पड़ता है, ठीक है। और किण्वन के अलावा फिर किण्वन में भी आपकी दो स्टेप हैं, तो उन दोनों स्टेपों को पूरा इतना करना है आपको, ठीक है। चलो नेक्स्ट है आपके कुछ परिवर्तन हैं जिसमें एक सेकंड, फिनॉल, सॉरी आपके कुछ परिवर्तन हैं, जैसे फिनॉल से पिक्रिक अम्ल। अब ये पिक्रिक अम्ल के लिए आपको बता देता हूँ, तो ये two four six tri, two four six tri nitro, nitro phenol जो होता है ना, two four six tri nitro phenol होता है, इसको हम पिक्रिक अम्ल बोलते हैं। मतलब फिनॉल से आपको two four six tri nitro phenol प्राप्त करना है, ठीक है। फिनॉल से, फिनॉल से two four six tri nitro phenol प्राप्त करना है, ठीक है। नेक्स्ट है फिनॉल से आपको बेंजीन प्राप्त करना है, फिनॉल से आपको क्या करना है, बेंजीन प्राप्त करना है, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा आगे लिख लेना है, इसमें ये फिनॉल है, फिनॉल, ठीक है। फिनॉल से आपको ऑर्थोपैरा, ऑर्थोपैरा मेथिल फिनॉल प्राप्त करना है, ठीक है। किससे, फिनॉल से। फिनॉल, फिनॉल से आपको क्या करना है, ऑर्थोपैरा मेथिल फिनॉल प्राप्त करना है। ऑर्थो और पैरा पे मेथिल लगाना और फिनॉल, ठीक है। तो आप समझ गए ना ऑर्थोपैरा मेथिल फिनॉल क्या होता है। तो ये होता है रिंग के ऊपर ओ एच ऑर्थो पर सी एच थ्री और पैरा पर सी एच थ्री, ये आपको प्राप्त करना है। ऑर्थो पैरा मैथिल फिनॉल ये होता है, ये प्राप्त करना है आपको फिनॉल से, ठीक है। तो क्या किया जाए कि वो प्राप्त हो जाए, ठीक है, इतना, ठीक है। नेक्स्ट है आपको, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विलोपन अभिक्रिया क्या है, इससे संबंधित सेटजेफ का नियम लिखना है, कल ही लोगे। एस एन वन और एस एन टू में अंतर लिखना है, आप कर ही लोगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अपनी पढ़ाई को जांचें और पता करें कि आपने कितना अभी तक पढ़ा है और कितना अभी आपको पढ़ना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न परिवर्तन करना है, जैसे एथेनॉल से आपको डाई एथिल ईथर प्राप्त करना है, ठीक है, और डाई एथिल ईथर से एथेनॉल प्राप्त, ही उल्टा है क्वेश्चन, ठीक है। पहले एथेनॉल से डाई एथिल ईथर और फिर डाई एथिल ईथर से एथेनॉल प्राप्त करना है, ठीक है। नेक्स्ट है एथेनॉल से इथाइल एसीटेट, मतलब इथाइल एसीटेट मतलब एथिल एसीटेट, इथाइल एसीटेट मतलब एथिल एसीटेट, ठीक है। ग्लूकोज से आपको एथेनॉल प्राप्त करना है, तो ये आप दिमाग लगाइए और कैसे क्या प्राप्त होंगे इनको आप कंप्लीट किए। मान जी लीजिए ये आपका पेपर है, ये आपका पेपर है और आपको ये कंप्लीट करनी है, ठीक है। चलो इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है कि एल्कोहल के परीक्षण की, सॉरी, एल्कोहल के परीक्षण की ऑक्सीकरण विधि समझाना है। जो एल्कोहल के दो प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय एल्कोहल के परीक्षण की विधि है ना, तो उसमें आपको ऑक्सीकरण विधि समझाना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह, इसमें आपको सैंडमेयर और हुंसडीकरण अभिक्रिया को समझाना है, ठीक है। तो ये आपका हुआ टेस्ट। तो जल्दी से आप ये टेस्ट को कंप्लीट कीजिए और टेस्ट को कंप्लीट करके इसके बाद देखो आप पहले आप क्या करना, आप अपनी कॉपी के पेज निकाल लो दो, ठीक है। बाकायदा नियम से जैसा टेस्ट होता है वैसा आप टेस्ट कम, इसमें से क्वेश्चन देखो और टेस्ट कंप्लीट करो, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद क्या करना, कोई आपके पास जैसे आपको पढ़ाया है तो आपके नोट्स होंगे, उसमें से आप चेक करना कि आपका कितना सही हुआ और कितना नहीं हुआ, ठीक है, कितना सही हुआ कितना नहीं हुआ। इसके अलावा भी मैं आपको, हाँ पहले तो आप इतना ही करना, ठीक है, इतना करना, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद आप क्या करना कि मुझे आपकी मार्किंग बताना एक घंटे के अंदर कि आपने कितना कंप्लीट किया और कितने आपके नंबर आ रहे हैं सर, है ना, इतना कर लेना, ठीक है। इसके बाद मैं आपको कल आपको इसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दूंगा, तो उसमें से आपका और पक्का हो जाएगा, ठीक है। जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो आपकी प्रॉब्लम भी दूर हो जाएंगी, ठीक है। चलो तो क्लियर है दोस्तों, चलो है ना, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच. और दोस्तों हाँ, जल्दी अपनी मार्किंग करके मुझे कमेंट बॉक्स में अपने नंबर बताना ना भूलें, ठीक है। चलो।